अलो फ्रेंड्स वेल्कम यूआ अलो ने रूटूब चैनल इसमार्ट इजम प्रेशन में डोक्टर सत्यन त्रिपाथी दोस्तों आपको बता दो कि आज का वीडियो जो बहुत ही इंपॉटेंट है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी रिसर्च या फिर टीचिंग में जा आया हुआ है जो कि डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट में इवन आर्ट्स के भी सब्जेक्ट में यहाँ पर वेकंसी आई हुई है तो दोस्तों आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो PSD के लिए जैसा कि यहाँ पर दोस्तों शुरू में ही दिया है कि ओपनिंग डेट और लास्ट डिट की बात करें तो 31 अक्टूबर 2019 तक यह लास्ट डिट है ठीक है दोस्तों आज का वीडियो जो है आगे स्टार्ट करने से पहले जो है आप यति आप हमारे चैनल पर फिर्स टाइम आओ तो चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तों आज का वीडियो जो है स्टार्ट करने जा रहे हैं सबसे पहले दोस्तों आपको बतायते हैं कि यह जो है यहां पे जो पीएसडी का फॉर्म आया हुआ है इंडियन इंस्टिटीट आप टेकनलोजी भूनेश्वर में यह जो है वेकंसी पीएसडी के लिए ठीक है और दोस्तों यहां पे जो है जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि किन किन सब्जेक्ट्स में यहां पे यह वेकंसी मतलब या फिर पीएसडी के लिए सीट्स आई हुई है तो पहला जिसा दिया है स्कूल आफ बेसिक साइंसेज इसमें जो है बायो साइंसेज केमेस्ट एलेक्टरीकल साइंसे के दिबात करें तो इसमें जो है कॉम्प्यूटर साइंस में उडेक्ट्रोनिक्स क्व्यूनिकेशन इंगियरिग में अलेक्ट्रोनिक इंगिनिरिग में जो है और इसब्जेक्ट्स के लोग अप्लाइं कर सकते हैं ठीक понимаю्न इंग दादीक्ट्स into फ फिर 6 जो सब्जेक्ट है इसकूल आप मेकेनिकल साइंस में और फिर 7 जो दिया हुआ है स्कूल आप मिनरल्स, मेटरलोजिकल एंड बैटरिल इंजिनिरिंग में जो है और दोस्तों यहाँ पर eligibility criteria की बात करें यह important point है यहाँ पर हम लोग बात करते हैं दोस्तों जैसे कौन कौन से लोग eligible है जो कि इस application form को fill up कर सकते हैं तो दोस्तों जैसे आपर clearly दिया हुआ है कि candidate who possesses the qualifications as mentioned below are eligible for admission into the PhD program for full time with institute research associateship और UGC और CSIR Net Junior Research Fellowship और any other doctoral fellowship offered by government of India ठीक है as the case is applicable मतलब इन में से आपके पास जो है क्या है यह depend करता है आपके पास जो है इन में से मतलब या तो आप जो है मतलब फुल टाइम एक तो आपको PhD करना है यहां पर ठीक है और दोस्तों यहां तो आपके पास UGC या फिर CSIR जारफ नेट हो ठीक है जारफ हो और यहां फिर जो है कोई government of India को जो है doctor fellowship आपके पास हो ठीक है यहां फिर जो है यहां फुल टाइम आप जो है institute research पर आप यहां पर मतलब इंगेज हो ठीक हो ठीक है तो इस तरह से जो है eligibility criteria यहां पर है और दोस्तों बात करें हम लोग तो relaxation की तो यहां पर दिया हुआ है जैसा है कि आपको जो 5% का relaxation दिया जाएगा इसमें examination में जो है academic जैसा कि दिया है relaxation of up to 5% marks in all academic examination level is permitted for SC और ST और PWD candidate से के मतलब 5% का आपको relaxation दिया जाएगा SC और ST और PWD candidate की case में और दोस्तों वैसे ही जो है फिर आगे बात की गई है दोस्तों के वाली important points जो हमारे recording है उनको मैं बता दे रहा हूँ बाकि आप अपने recording एक बर जो है यहां पर जाकर कि साइट पे detail पढ़ लेना समझ लेना satisfy उकर के दिन इस application form का apply करना ठीक है दोस्तो मतलब master degree के साथ साथ यहां पर दोस्तों जैसा दिया है clearly जो है कि a candidate must have a valid gate score और have secured UGC और CSIR NetJRF ठीक है मतलब आपके पास यहां तो valid gate score हो ठीक है या फिर आपने UGC या CSIR NetJRF qualify किया है then आप इस application form को apply कर सकते हो और दोस्तों वैसी जो है फिर PhD Geoscience के लिए भी दिया है और PhD climate sciences के लिए PhD जैसा कि यहां पर हम लोग बात किया थे जो arts or management के जो subjects है ठीक है उनके लिए यहां पर दोस्तों दिया है कि मतलब master degree के साथ साथ जो है आपके पास UGC NetJRF and LS qualified at least होना चाहिए then इस application form को आप apply कर सकते हो ठीक है वैसी दोस्तों हम लोग application fee की बात करने तो दोस्त पे करना है इस application form को fill up करने के लिए ठीक है तो दोस्तों इस तरह से मैंने कोशिश किया कि जो भी minimum जो requirement इस मतलब जो भी knowledge जो भी मतलब information इस application form को fill up करने के लिए जो required थी मैंने कोशिश के update करने की बाकी जो है आप इस जो भी इस पर detail दिया हुआ एक बार आप इसको पढ़ वीडियो useful and informative लगा हो तो चाहिए तो मैंने चलर को subscribe कर सकते हैं सब्सक्राइब करने के लिए already मैंने ऊपर जो बता चुका है कैसे आप subscribe कर सकते हो इस चैनल को दोस्तों इतना पेसेंस फुली आप लोगोंने आज का वीडियो वाच किया उसके लिए thank you so much दोस्तों next वीडिय thank you so much